हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है भाई Magnet Brains के शानदार यूट्यूब चैनल पर, जहां पर आपको प्रोवाइड कराया जाता है 100% free of cost high quality educational videos of K twelve यानी किंडरगार्टन से लेकर class 12 CBSE board English medium. और इसी के साथ बेटा हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स जो क्लास 6 से क्लास 12 तक की यूपी, एमपी, बिहार, राजस्थान और दिल्ली बोर्ड में है, उनके लिए Magnet Brains Hindi medium YouTube channel अलग है, जहां पर उनको भी फ्री ऑफ कॉस्ट अच्छी वाली क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड कराई जाती है। और अगर नोट्स की आपको जरूरत है तो हमारी वेबसाइट पर विजिट कर लेना। वेबसाइट है W W W dot magnet brains dot com. Application भी इंस्टॉल कर सकते हो और बढ़िया वाले नोट्स डाउनलोड कर सकते हो अपने लिए पीडीएफ फॉर्मेट में। मेरा नाम है जीशान, मैं हूं आपका मैथ्स मेंटोर और आप सभी का स्वागत करता हूं आज के इस अमेजिंग सेशन में, जहां पर class 11 का चैप्टर नंबर 8 अपन कंटिन्यू करेंगे, which is sequences and series. और इसमें आज अपन समझेंगे इसका बहुत ultimate topic which is geometric progression. आओ बच्चों, लेट नहीं करना है, geometric progression पढ़ना है। ये सारी चीजें देखेंगे, डोंट वरी, एक एक करके देखते हैं, ठीक है। ओके, सीक्वेंस समझ में आ गया था ना, प्रोग्रेशन समझ में आ गया था ना। अगर किसी सीक्वेंस में हम, ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनो, अगर किसी सीक्वेंस में हम कनेक्टिविटी पकड़ पाए कि एक टर्म से उसके दूसरा जो नेक्स्ट टर्म है वो कैसे आ रहा है, दूसरे टर्म की मदद से हम तीसरा टर्म कैसे ला सकते हैं, तीसरे टर्म की मदद से हम चौथा टर्म कैसे ला सकते हैं, और जो कनेक्शन है वो स्टेबल हो। सर क्या बोल रहे हो आप, बताता हूं, सुनो ध्यान से सुनो। पहले हम प्रोग्रेशन समझेंगे, ठीक है, पहले हम प्रोग्रेशन समझेंगे। जैसे मान के चलो बेटा 3, ठीक है, ओके सर, 5, ठीक है सर, ठीक है, 7, 9, 11, 13, सपोज ये मैंने आपको एक सीक्वेंस दिया, दिस इज अ सीक्वेंस, ठीक है। अब सीक्वेंस में मैं बस इतना चाह रहा हूं, क्या इस सीक्वेंस में आप कुछ ऐसा कनेक्शन ढूंढ सकते हो कि आप कह सको कि सर 3 में ये करो तो 5 आ जाएगा, और सेम चीज 5 में करो तो 7 आ जाएगा, सेम चीज 7 में करो तो 9 आ जाएगा, सेम चीज 9 में करो तो 11 आ जाएगा, सेम चीज 11 में करो तो 13 आ जाएगा। मतलब अगर मैं आपसे पूछूं 5 कैसे आ रहा है 3 की मदद से, तो आप कहोगे 3 प्लस 2 कर दो सर। ओके, ध्यान से सुनना जी सर, प्लस 2 कर दो, ठीक है। 5 से 7 कैसे आ रहा है सर, प्लस 2 कर दो। 7 से उसका नेक्स्ट टर्म 9 कैसे आ रहा है सर, प्लस 2 कर दो 7 में। 9 से 11 कैसे आ रहा है, प्लस 2 कर दो। 11 से 13 कैसे आ रहा है, प्लस 2 कर दो। मैं बस इतना चाह रहा हूं कि आप ध्यान से देखो कि ये सीक्वेंस है, लेकिन इस सीक्वेंस में एक बहुत स्पेशल बात यह है कि हम एक गौर से देख सकते हैं एक चीज के सर एक टर्म से उसका दूसरा टर्म कैसे आ रहा, प्लस 2 करके, दूसरे टर्म से उसका नेक्स्ट तीसरा टर्म कैसे आ रहा, प्लस 2 करके। तो कनेक्शन स्टेबल है, कनेक्शन फिक्स्ड है, प्लस 2। कनेक्शन क्या है, प्लस 2। सारे के सारे एलिमेंट, सारे के सारे टर्म्स प्लस 2 प्लस 2 प्लस 2 करके आ सकते हैं। पीछे वाले में प्लस 2 कर दो नेक्स्ट आ जाएगा, उसमें प्लस 2 कर दो नेक्स्ट आ जाएगा।
समझ में आई बात? हाँ सर। तो ऐसी चीजों को, ऐसी सीक्वेंसेस को हम क्या बोलते हैं जिसके अंदर स्टेबल कनेक्शन आए कुछ। जैसे एक और बताता हूं तुमको, ठीक है, ध्यान से सुनना जी सर, एक और बढ़िया सी चीज बताता हूं, ठीक है सर। सर यहां लिखा मैंने 60, ठीक है, फिर मैंने यहां लिखा बेटा let us से थर्टी, फिर मैंने लिखा बेटा 15, फिर मैंने लिखा बेटा 7.5, 7.5 क्या 15 बाई टू, फिर मैंने लिखा बेटा 15 बाई फोर, ठीक है, ये लिख दिया मैंने पांच टर्म्स। ध्यान से सुनना जी सर। अब मैंने कहा कि बच्चा ये सीक्वेंस है, सीक्वेंस तो है सर, सही बात है, कुछ स्टेबल कनेक्शन मिल रहा है क्या कि सर 60 की मदद से उसका नेक्स्ट आ जाए, 30 की मदद से उसका नेक्स्ट आ जाए, 15 की मदद से उसका नेक्स्ट आ जाए, 15 बाई टू की मदद से उसका नेक्स्ट आ जाए, और जो कनेक्शन ढूंढो वो सब में सेम होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि इससे ये आ रहा है इंटू टू करके, इससे ये आ रहा है प्लस फाइव करके, इससे ये आ रहा है प्लस माइनस कुछ करके, नहीं, स्टेबल कनेक्शन होना चाहिए। चलो आओ ढूंढते हैं, ठीक है। तो सर क्लियरली दिख तो तुम लोग को गया ही होगा कि सर 60 से 30 हम कैसे ला सकते हैं, कुछ नहीं है सर, डिवाइड बाय टू। क्या सर, डिवाइड बाय टू कर दो। अच्छा 30 से उसका नेक्स्ट टर्म कैसे आ रहा है 15, सर ये भी डिवाइड बाय टू कर दो 30 को, 30 को डिवाइड बाय टू करोगे 15 आ जाएगा। 15 से बेटा 15 बाय टू कैसे आ रहा है सर, सिंपल है, 15 को डिवाइड बाय टू कर दो, 15 बाय टू आ जाएगा। 15 बाय टू से 15 बाय फोर कैसे आ रहा है सर, सिंपल है, डिवाइड बाय टू कर दो, 15 बाय फोर आ जाएगा। सर हमें समझ में आ गया, एक टर्म्स को डिवाइड बाय टू करोगे नेक्स्ट, उसको डिवाइड बाय टू करोगे नेक्स्ट, कनेक्शन स्टेबल है और वो स्टेबिलिटी क्या है, डिवाइड बाय टू। तो इस सीक्वेंस को हम क्या बोलेंगे, प्रोग्रेशन, ठीक है। तो ऐसी चीजों को, ऐसे सीक्वेंस को जिनमें एक स्टेबल कनेक्शन मिल जाए और जिनकी मदद से हम एक स्टेबल कनेक्शन का मतलब है फिक्स कनेक्शन, उस फिक्स कनेक्शन की मदद से हम नेक्स्ट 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 के नेक्स्ट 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 टर्म्स निकाल सकें, तो ऐसी चीजों को या ऐसे सीक्वेंस को अपन क्या बोलते हैं बेटा, प्रोग्रेशन। क्या बोलते हैं दोस्त, प्रोग्रेशन। सर इतनी बात डन है, क्लियर है? हाँ सर बिल्कुल क्लियर है, क्लियर है हाँ सर। अच्छा एक और चीज बताऊं, ध्यान से सुनना जी सर, एक और चीज बताता हूं आपको, ठीक है सर। यहां लिखा अपन ने टू, ठीक है, डन सर। हाँ यहां लिखा मैंने थ्री, डन सर, नहीं रुक जाओ अभी रुक जाओ। यहां लिखा मैंने बेटा वन, यहां लिखा बेटा मैंने फोर, यहां लिखा बेटा मैंने नाइन, यहां लिखा बेटा मैंने सिक्सटीन, यहां लिखा बेटा मैंने ट्वेंटी फाइव। सीक्वेंस है, दिस इज अ सीक्वेंस। और मैं आपको कनेक्शन भी बता देता हूं क्या सर, ये है बेटा हमारा वन का स्क्वायर, ये स्क्वायर वाले कनेक्शन है, वन का स्क्वायर, ठीक है। ये है बेटा हमारा टू का स्क्वायर, क्या है दोस्त, ये सर हमारा टू का स्क्वायर, ठीक है सर। ये क्या है, ये है थ्री का स्क्वायर, ठीक है ये क्या है सर? फोर का स्क्वायर, ठीक है। ये क्या है सर? फाइव का स्क्वायर, ठीक है। ये कनेक्शन तो हमने देख लिया, पर ये फिक्स्ड कनेक्शन नहीं है। मैं बस इतना चाह रहा हूं कि मुझे इतना बताओ, वन से फोर कैसे आएगा, वन से फोर कैसे आएगा? तो तुम कहोगे सर वन इंटू फोर कर दो तो आ जाएगा, या प्लस थ्री कर दो तो आ जाएगा। भैया प्लस थ्री करोगे तो फोर आ जाएगा, या इंटू फोर कर दोगे तो फोर आ जाएगा। अच्छा फोर से नाइन कैसे आ सकता? फोर से नाइन जो मुझे क्लियर दिख रहा है वो प्लस का फाइव है, तो बेटा यहां प्लस थ्री यहां प्लस फाइव अलग अलग हो गया ना, स्टेबल कनेक्शन तो नहीं है, नहीं सर, तो इसको हम प्रोग्रेशन नहीं बोल सकते, we can't call it as a progression, है ना। ये सीक्वेंस है, अच्छा सीक्वेंस है, लेकिन प्रोग्रेशन नहीं है सर। क्लियर है? हाँ सर। अब बात करते हैं बेटा geometric progression. Geometric progression पे जाने से पहले मैं चाहता हूं कि अपन अरिथमेटिक प्रोग्रेशन यानी एपी को थोड़ा सा याद करें। एपी हमने क्लास टेंथ में बहुत अच्छे से पढ़ रखी है, क्योंकि अगर आपको एपी याद आ जाएगी तो आपको geometric progression से कनेक्शन कराने में मुझे ज्यादा दिक्कत नहीं होगी। आपको मैं बहुत आराम से कनेक्ट करा दूंगा कि g.p क्या होता है, geometric progression क्या होता है। आओ देखते हैं। तो सर जी थोड़ा सा आप रिकॉल कराइए एपी, ठीक है। एपी बोले तो बेटा क्या होता है इसका full form? Arithmetic progression, A R I T H arithmetic, ठीक है sir ji. P stands for progression, done, ठीक है, डन सर, अर्थमेटिक प्रोग्रेशन, ठीक है, ये अपन ने लिख लिया सर, डन। आगे देखना, ध्यान से सुनते जाओ और अपन आगे के काम करते जाएंगे सर, ठीक है। तो अरिथमेटिक प्रोग्रेशन की एक खास बात थी, प्रोग्रेशन मतलब numbers comma number comma number comma number, है ना। एक खास बात यह थी कि उनका डिफरेंस कॉमन था, बगल बगल वालों का डिफरेंस कॉमन था। जैसे एग्जाम्पल, चलो भैया एग्जाम्पल देख लेते हैं, है ना, आपको मस्त एग्जाम्पल बताता हूं। तो यहां क्या होता ना, अरिथमेटिक प्रोग्रेशन जो है ना, ये डिफरेंस पे काम करती है। किस पे काम करती है बेटा? डिफरेंस पे, यानी सब्ट्रैक्शन पे। और जो g.p है ना, geometric progression, ये रेशियो पे काम करता है, डिवीजन। रेशियो का मतलब है डिवीजन। अगर मैं डिफरेंस लिखूं तो डिफरेंस से आप समझ जाते हो sir, difference is nothing but subtraction, और रेशियो बोलूं तो ratio is nothing but division, ठीक है सर। सुनते जाना जी सर। एग्जाम्पल बताइए, तो चलो एग्जाम्पल डिस्कस करते हैं यार। एक एग्जाम्पल ले लेते हैं सर, ध्यान से सुनिएगा जी सर। टू, ठीक है, फाइव, ठीक है, eight, eleven, fourteen, dot dot, infinite लिख दी मैंने, इनफाइनाइट एपी लिख दी, ठीक है। अब यहां पर सबसे बड़ी खास बात क्या है ना, ध्यान से सुनना बेटा, अपन अपन रिकॉल कर रहे हैं एपी। ये क्या होगा सर, ये अपना सीख, देखो एक प्रोग्रेशन जो होता है ना वो एक सीक्वेंस भी होता है, है ना। सीक्वेंस ही एक स्पेशल कैटेगरी में जब आ जाए तो उसको प्रोग्रेशन बोलने लगते हैं। तो सीक्वेंस के जैसे ये प्रोग्रेशन है तो इसको हम सीक्वेंस भी बुला सकते हैं। सीक्वेंस के टर्म्स को हम क्या लिखते हैं, A one, A two, A three, A four, यही है। हाँ सर सही बात है। तो इसको मैंने लिखा ए वन, ये क्या है सर, ए टू, ठीक है, ये क्या है सर? ए थ्री, ठीक है, ठीक है, ए फोर, ठीक है, done, yes sir, A five, done है सर, हाँ। तो ये टर्म्स हो गए, ठीक है, डन। कुछ नहीं करना होता है, अगर हम किसी टर्म से उसके पीछे वाला माइनस कर दें, बस खत्म। एपी यही होता है बेटा, अरिथमेटिक प्रोग्रेशन यही होता है कि अगर आप किसी भी टर्म से, जैसे ए टू है, आप उससे उसके पीछे वाला माइनस कर दो, सब्ट्रैक्शन यानी डिफरेंस कर दो, तो ये क्या आएगा sir? Five is A two, A two five minus two sir three आया, ठीक है, डन, हाँ सर डन। नेक्स्ट सर आप ए थ्री से उसके पीछे वाला ए टू माइनस करो, ठीक है सर, ए थ्री से उसके पीछे वाला मैं ए टू माइनस कर दूं, तो ए थ्री क्या है सर? ए थ्री क्या है सर जी? ए थ्री हमारे पास, ध्यान से सुनना बेटा, ए थ्री है एट, ए टू है फाइव, तो एट माइनस फाइव थ्री, हाँ सर ये भी थ्री है, बिल्कुल सही बात है। इसके बाद बेटा अपन ए फोर से ए थ्री यानी ए फोर जो है इससे ए थ्री माइनस कर दें, ए फोर पीछे ए थ्री माइनस कर दो बेटा, तो ए फोर क्या है eleven, eleven minus eight sir ये भी थ्री आएगा। तो बेटा डिफरेंस जो है ना वो सेम आता है, किसी भी टर्म से उसके पीछे वाला माइनस करो, जैसे फोर्टीन से इलेवन माइनस करो तो थ्री आएगा, तो डिफरेंस यहां पर क्या होता है कॉमन, तो इसको एपी बोला जाता है। एपी क्या होता है? AP is a collection of words, sorry collection of terms या नंबर्स या progression of numbers, progression of numbers जिसमें the difference of two consecutive numbers या टू कंसेक्यूटिव टर्म, कंसेक्यूटिव का मतलब बगल बगल वाले, difference of any two consecutive terms in same order is equal. Same order मतलब अभी बताता हूं भाई, मैंने इन दोनों नंबर को उठा लिया फाइव कॉमा एट, सर बगल बगल वाले ना, हाँ सर, और फिर मैंने उठा लिया इलेवन कॉमा फोर्टीन, ठीक है सर, ध्यान से सुनना जी सर, मैंने बोला कि एपी अरिथमेटिक प्रोग्रेशन एक प्रोग्रेशन होती है नंबर्स की जिसमें डिफरेंस सेम होता है। किसका डिफरेंस? टू कंसेक्यूटिव टर्म्स का, लेकिन in same order. Same order मतलब सर यहां मैं एट से फाइव माइनस कर रहा हूं तो क्या आया सर थ्री, यहां मैंने एट से फाइव कर दिया तो एट से फाइव किया ना तो सेम ऑर्डर वहां पर फोर्टीन से इलेवन माइनस करना, फोर्टीन से इलेवन माइनस करना तो ही थ्री आएगा, सेम ऑर्डर। अब मान के चलो मैं यहां से फाइव से एट माइनस कर दूं, फाइव माइनस एट तो क्या आएगा बेटा माइनस का थ्री। तो आपने यहां फाइव माइनस एट किया तो फिर यहां भी सेम ऑर्डर होगा, इलेवन माइनस फोर्टीन करना तो माइनस थ्री आएगा। ऐसा नहीं है यहां फाइव माइनस एट कर रहा है, यहां फोर्टीन माइनस इलेवन कर रहा है, यहां थ्री आ रहा, वहां माइनस थ्री आ रहा, सर सेम कहां आएगा? तो ऐसा नहीं है, सेम ऑर्डर में करना पड़ता है। तो ये है अरिथमेटिक प्रोग्रेशन एपी। आओ चलते हैं g.p की तरफ, जो आज का हमारा मेन टॉपिक है इस वीडियो का, इस सेशन का, ठीक है। तो g.p का सबसे पहले तो नाम याद कर लो बेटा, इट इज geometric progression. बात क्लियर है? बात क्लियर है क्या? यस।
चलो अब सबसे पहले अपन g.p पढ़ते हैं। g.p होता क्या है, एक बार ध्यान रखना, बहुत इंपॉर्टेंट है। अर्थमेटिक प्रोग्रेशन जो है ना, it is about difference, it is about difference. मैंने अभी फिर बोला डिफरेंस मतलब माइनस करते, दिस माइनस दिस, आगे वाले नंबर से पीछे वाला माइनस करते, आगे वाले नंबर से पीछे वाला माइनस करते। सेम चीज करनी है, बस माइनस नहीं करना है इस बार। geometric progression में डिवीजन होता है, रेशियो होता है, यहां डिफरेंस जो है बराबर आएंगे। geometric progression में रेशियो बराबर आते हैं, कॉमन आते हैं। आओ चला करते हैं जल्दी से सॉल्व, ठीक है, आओ जरा करते हैं। तो सर एक एग्जांपल ये वाला लेते हैं, four two comma four comma eight comma sixteen comma dot dot, ये आपको एक प्रोग्रेशन दिया गया, ठीक है, दिस इज अ प्रोग्रेशन, ठीक है सर, ध्यान से सुनना जी सर। अब यहां पर हमें करना क्या है, सबसे पहले हम A one A two A three नाम देंगे, क्योंकि सर ये तो प्रोग्रेशन है, प्रोग्रेशन सीक्वेंस होता है, नाम दे देंगे सर। तो ए वन सर ये क्या होगा, A two, this is A two, done sir, this is A three, ठीक है sir, this is A four, done, बिल्कुल डन सर, ओके। चेक करो क्या ये एपी है, क्या ये अरिथमेटिक प्रोग्रेशन है? नहीं सर एपी नहीं है। क्यों नहीं एपी, अभी बताता हूं। देखो एपी क्यों नहीं है सर, एपी इसलिए नहीं है सर क्योंकि हम ए टू से जब ए वन माइनस करेंगे तो आएगा फोर माइनस टू यानी कि टू, ये डिफरेंस आया ए टू से ए वन। अब ए थ्री से उसके पीछे वाला ए टू माइनस करो, ए थ्री है एट, ए टू है फोर, तो सर ये तो फोर आ रहा है, ये दोनों तो सेम नहीं आ रहे, तो एपी नहीं है ये, this is not arithmetic progression. अब हमें geometric progression में क्या चेक करना चाहिए, याद रखना बेटा, अगर आपको दी हुई प्रोग्रेशन में आप एक स्पेशलिटी चेक कर लो, सिर्फ एक स्पेशलिटी, एपी में क्या चेक करते थे, डिफरेंस, यहां रेशियो चेक कर लो यानी डिवीजन चेक कर लो। किस चीज का डिवीजन, ध्यान से सुनना, पैटर्न समझना, पैटर्न बहुत जरूरी है। ऐसा नहीं है किसी को किसी से भी डिवाइड कर दिया, नहीं, पैटर्न ऐसा है कि किसी भी नंबर को उसके पीछे वाले से डिवाइड कर दो, बस खत्म। मतलब फोर को उसके पीछे वाले टू से डिवाइड कर दो, ठीक है, किसी भी नंबर को उसके पीछे वाले से डिवाइड कर दो, एट को बेटा फोर उसके पीछे वाले फोर से डिवाइड कर दो, किसी भी नंबर को उसके पीछे वाले नंबर से डिवाइड कर दो, तो बेटा सिक्सटीन को एट यानी उसके पीछे एट है उससे डिवाइड कर दो, सब सेम आएंगे बेटा। ये क्या आया टू, बेटा four by eight by four two, sixteen by eight two. देखो सारे रेशियोज सारे डिवीजन बिल्कुल सेम टू सेम आए हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि सर यहां पर रेशियो इज कॉमन, एपी में डिफरेंस सेम आता था, डिफरेंस को कॉमन डिफरेंस बोलते थे, जब सारे डिफरेंसेस सेम आते थे तो उसको कॉमन डिफरेंस बोलते थे। यहां रेशियो सेम आ रहे हैं तो कॉमन रेशियो बोला जाएगा। बात समझ में आ रही है? बात समझ में आ रही है? मैं बस इतना कहना चाहता हूं कि हमारा जो प्यारा सा ये टॉपिक है ना geometric progression, जी हां, इसमें बस एक चीज आपको याद रखनी है कि आपको दिए हुए नंबर्स में रेशियोज चेक करना है। अगर रेशियोज इक्वल आ जाए तो वो g.p कहलाएगी, geometric progression कहलाएगी। आओ बच्चों करते हैं अपन नेक्स्ट एग्जाम्पल में, ठीक है, ये तो g.p है सर, ये पहला वाला तो g.p है क्योंकि इसके रेशियो क्या आ रहा है सर टू, सबके टू आ रहे हैं। देखो देखो बेटा, इसको इससे डिवाइड किया कितना आया टू, एट को इसके पीछे वाले फोर से डिवाइड किया कितना आया टू, सिक्सटीन को उसके पीछे वाले एट से डिवाइड किया कितना आया टू। तो सर रेशियो तो बराबर आ रहा है, ये g.p है। यहां भी सेम काम करेंगे। आओ बच्चा, यहां सीक्वेंस जो है अपन लिख लेते हैं, जो प्रोग्रेशन है वन अपॉन नाइन कॉमा, ठीक है सर, नेक्स्ट क्या है minus one upon twenty seven comma one upon eighty one, one upon eighty one comma minus one upon two forty three, minus one upon two forty three comma dot dot dot, ठीक है। पहले तो टर्म्स के नाम लिखेंगे सर। पहला टर्म क्या होता है बच्चा, पहला टर्म होता है हमारा A one, this is A one. दूसरा टर्म होता है A two, this is A two. तीसरा होता है बेटा A three, this is A three and last होता है दिस इज ए फोर, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, डन। सुनते हैं ना जी सर। अब अपन को करना क्या है, हमें करना है चेक क्या ये हमारा g.p है, क्या ये geometric progression है। कैसे करते, सिंपल है, geometric progression की एक पहचान तुम्हारे दिमाग में छपी होनी चाहिए। क्या सर, किसी भी एलिमेंट को, किसी भी टर्म को उसके पीछे वाले से डिवाइड करो। इसको तो हम डिवाइड कर नहीं सकते क्योंकि इसके पीछे तो कुछ है ही नहीं। तो अपन ने क्या करा, अपन ने ए टू को ए वन से डिवाइड मार दिया। डिवाइड, मैं फिर बोल रहा हूं डिवाइड की बात होती है यहां, रेशियो, रेशियो डिवाइड है ना, रेशियो इज डिवीजन। चलो सर डिवाइड मारते हैं। फिर हम ए थ्री से ए टू, इसको इससे डिवाइड, पीछे वाले से डिवाइड मारेंगे सर, हम ए थ्री को ए टू से डिवाइड मारेंगे। फिर हम ए फोर को ए थ्री से डिवाइड मारेंगे, ए फोर को ए थ्री से डिवाइड मारेंगे। सही बात है सर। चलो इनको चेक करते हैं, इनको सॉल्व करते हैं, ठीक है, डन। ए टू, ए टू है बेटा माइनस का वन बाय ट्वेंटी सेवन, ठीक है, upon A one, A one है बेटा वन बाय नाइन, ठीक है, वन बाय नाइन। कैसे सॉल्व करेंगे सर, नाइन ऊपर चला जाएगा वन के पास और ये वन ट्वेंटी सेवन के पास चला जाएगा, तो nine into one is nine, one into twenty seven is twenty seven, ठीक है। सिंपल करेंगे तो बेटा नाइन वन जा नाइन, नाइन थ्री जा, तो माइनस वन अपॉन थ्री, क्या आया बेटा ये माइनस का वन अपॉन थ्री, ठीक है सर। नेक्स्ट, बड़े आराम से कैलकुलेट करके दिखा रहा हूं तुमको, ठीक है सर, डन। नेक्स्ट बेटा, अब इसको इससे डिवाइड कर दिया, अब इसको इसके पीछे वाले से डिवाइड करेंगे, यानी ए थ्री है बेटा one upon eighty one, done sir, upon फिर है माइनस का one upon twenty seven, done sir. कैसे करेंगे सर, सिंपल है, इसको ऊपर ले जाओ वन के पास, ये यहां ले जाओ, और माइनस नीचे तो माइनस का तो आएगा, माइनस लिख दो बस यहां, ठीक है। Twenty seven into one twenty seven sir, ठीक है, One into eighty one, eighty one sir, ठीक है, डन। दोनों को बेटा एक काम करो, नाइन से सिंपल कर दो, नाइन थ्री जा नाइन नाइन जा माइनस नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, नाइन नाइन जा एट्टी वन। अब दोनों थ्री से सिंपल कर दो, थ्री वन जा और थ्री थ्री जा, तो माइनस वन अपॉन थ्री आया बेटा, ये क्या आया माइनस वन बाय थ्री। देखो दोनों सेम आ गए, आ गए यहाँ सर। अब ये और करते हैं, ठीक है, लास्ट वाला और करते हैं, तो देखते हैं सर ये भी सेम, सब सेम आने चाहिए बेटा। Every relation, every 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 ratio must be same. तो सर ए फोर, ये ए फोर है, ए फोर उसके पीछे वाले से डिवाइड कर दो। सर ए फोर है माइनस का one upon two forty three upon उसके पीछे वाला है बेटा वन अपॉन एट्टी वन, ठीक है सर। डिवाइड कैसे होगा, सिंपल है दोस्त, एटी वन टॉप पे चला जाएगा और वन यहां चला जाएगा, done, yes sir. Eighty one into minus one तो ये माइनस का एट्टी वन हो जाएगा, ठीक है। वन इंटू टू फोर्टी थ्री ये टू फोर्टी थ्री हो जाएगा, ठीक है सर, डन है। इन दोनों को नाइन से डिवाइड करो, दोनों नाइन से हो रहा है, नाइन नाइन जा एट्टी वन, ठीक है, नाइन नाइन जा एट्टी वन, ठीक है, और नाइन टू जा एटीन, नहीं नाइन से नहीं हो रहा यार, ये नाइन से हो रहा है क्या, नाइन टू जा एटीन, हाँ हो रहा है ना, नाइन टू जा एटीन, ठीक है, नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री, ठीक है। अब ये दोनों नाइन से फिर से हो रहा है, नाइन वन जा नाइन, ठीक है, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन और पीछे माइनस, तो माइनस का वन अपॉन थ्री बेटा ये भी आया, डन। तो हमने क्या बोला, हमने बोला ratios are same, therefore this is a GP, geometric progression. इतनी सी बात है, g.p इतना सा तो है ही, g.p में कुछ खास बात थोड़ी ना है इतनी। एपी में क्या था, एपी में था सर दिस माइनस दिस जो भी आएगा, दिस माइनस दिस जो भी आएगा, दिस माइनस दिस जो भी आएगा, वो इक्वल आते थे। यहां क्या है, दिस डिवाइडेड बाय दिस जो भी आएगा, दिस डिवाइडेड बाय दिस जो भी आएगा, दिस डिवाइडेड बाय दिस जो भी आएगा, यहां रेशियोज इक्वल आएंगे g.p में, वहां डिफरेंस इक्वल आते थे एपी में। इतनी सी बात है, बस खत्म हो गया, अभी कुछ है ही नहीं है, कोई दिक्कत नो सर। देखो one upon three, one upon three, one upon three, minus का वन अपॉन थ्री आएगा, ये माइनस क्यों नहीं लगा भैया, कोई बात नहीं। तो ए वन ये है माइनस का, माइनस का, माइनस का, कोई बात नहीं, ये ncert में दिक्कत होगी बेटा, ये ncert में दिक्कत होगी, ठीक है। तो सर माइनस का वन अपॉन थ्री, माइनस का वन अपॉन थ्री, माइनस का वन अपॉन थ्री आएगा। इसका आप करना, इसका आप ट्राई करना, ठीक है। This is A one, this is A two, this is A three, divided A two upon A one, A three upon A two करके देखना, दोनों सेम आएंगे, ठीक है। क्लियर है? हाँ सर क्लियर है। आई होप कि आपको समझ में अच्छे से आ गया होगा। इसको और पढ़ो बेटा जल्दी से, है ना, ये तो सेम है, सेम है, वही चीज है जो रिजल्ट्स अभी अपन ने लिखे सेम है, ठीक है। Such sorry such sequences are called geometric sequence और geometric progression abbreviated as GP. भैया ऐसे ऐसे जैसे अपन ने सॉल्व करे ना रेशियोज यानी डिवीजन के जो आंसर्स आए वो सेम आए। याद करो क्या थे सर, ये ये ऐसे प्रोग्रेशंस या ऐसे सीक्वेंसेस को जिनमें this upon this, this upon this, this upon this, ये सब सेम आ रहे हैं, ऐसे सीक्वेंसेस को geometric sequence या geometric progression कहते हैं, जिनको हम शॉर्ट फॉर्म में एब्रीविएट यानी शॉर्ट फॉर्म में g.p लिख सकते हैं। बात क्लियर है क्या? हाँ सर बात क्लियर है। आगे देख लो बेटा, फिर और आगे बढ़ते हैं अपन। चलिए भाई आगे देखते हैं, ठीक है, ध्यान से सुनना। जी सर, अब यहां ये चीज तुमको समझा दूं, ये जबकि इजी है, कोई इसमें टफ नहीं है, ध्यान से सुनना। जी सर, चलो हटाता हूं इसको, हटाओ, ठीक है, ध्यान से सुनो। जी सर, बेटा मैंने एक सीक्वेंस लिखा, मैंने क्या लिखा, एक सीक्वेंस लिखा, सीक्वेंस कह लो या प्रोग्रेशन कह लो, ठीक है। मैंने एक P R O G R E double S I O N एक प्रोग्रेशन लिखा, और वो प्रोग्रेशन स्टैंडर्ड लिखा। स्टैंडर्ड मतलब नंबर्स नहीं लिखे मैंने, स्टैंडर्ड। स्टैंडर्ड कैसे लिखते हैं, ऐसे बेटा, ए वन ठीक है, कॉमा ए टू ठीक है, कॉमा ए थ्री ठीक है, कॉमा ए फोर ठीक है, कॉमा डॉट डॉट डॉट, ठीक है, इनफाइनाइट लिखा। अब मैंने कहा कि ये प्रोग्रेशन जो है ना, हाँ ये जियोमेट्रिक है, this is geometric. Geometric मतलब geometric progression, ठीक है। geometric progression कैसे हो सकता है, याद करो, अभी सिखाया, अभी पढ़ाया सर। geometric progression ये तब हो सकता है, ये geometric progression तब हो सकता है जब हम इसको इससे डिवाइड करें, यानी A two upon A one करें, जब हम इसको इससे डिवाइड करें यानी A three upon A two करें, जब हम इसको इससे डिवाइड करें A four upon A three करें, और हमें तीनों ही इक्वल मिले। ये जो भी आए, जैसे ये, ये मान के चलो this divide by this two आया, तो sir this divided by this भी टू आएगा, this divided by this भी टू आएगा। अब जब तीनों ही सेम आ रहा है तो हम एक काम करते हैं, तीनों को हमने क्या मान लिया, लेट कर लिया तीनों को आर, जिसको हम क्या पुकारने लगे सर, हम इसको पुकारने लगे बच्चा कॉमन रेशियो। जो भी डिवाइड करके सेम सेम आंसर आ रहा था, जैसे अभी अपन ने जो किया था उसमें माइनस वन अपॉन थ्री आ रहा था, माइनस वन अपॉन थ्री आ रहा था, तो आर हो जाएगा माइनस वन अपॉन थ्री। तो सर समझ में आ गया कि दिस डिवाइडेड बाय दिस जो भी आएगा will be equal to this divided by this, जो भी आएगा will be equal to this divided by this. जब तीनों के सेम आंसर आने हैं तो हमने उसको आर मान लिया कि भैया तीनों ने सेम आंसर दिए, let it be common ratio R. बात समझ में आई? यस सर। अब तुम एक चीज नोटिस करो, क्या एक चीज नोटिस करो, क्या ध्यान से सुनना जी सर। अगर मैं A two upon A one उठा लूं, ठीक है, तो टू से कम, एक कम है वन, ठीक है, या A three upon A two उठा लूं तो थ्री से एक कम है, A four upon A three उठा लूं तो एक कम है। तो ये जो है ना k plus one upon k, ये ये इंपॉर्टेंट है, समझना बात को। जी सर, ये आप क्या लिख सकते हो, आप इसको लिख सकते हो ए टू को ए वन प्लस वन, या एक काम करते हैं ए फोर को लिख सकते हैं थ्री प्लस वन, हाँ सर थ्री प्लस वन लिख सकते हैं, अपॉन ए थ्री है, थ्री की जगह के लिख सकते हैं रिमूव करके, तो ए थ्री की जगह के, तो ये के प्लस वन हो जाएगा अपॉन ए थ्री की जगह के। और इसने क्या दिया सर, इसने हमें आर दिया था, याद करो इसने हमें क्या दिया, इसने हमें आर दिया था। तो देखो बेटा A k plus one upon A k is equal to r, r हो जाएगा रेशनल नंबर, और सॉरी कॉमन रेशियो है ना। के आपका कुछ भी हो सकता है, it can be greater than one, it can be equal to one, ठीक है, समझ में आ रही है बात? यस सर, कोई दिक्कत कोई समस्या? नो दिक्कत नो समस्या। आगे की बात कर लेते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट बात करनी है, ठीक है, ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनना, बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत जरूरी चीज बता रहा हूं। जी सर, एपी में अगर मैं आपसे कहूं एपी जो अर्थमेटिक प्रोग्रेशन होता है, जी सर, एपी जो हमने क्लास टेंथ में पढ़ी है, जी सर, इसका स्टैंडर्ड क्या होता है? इसका अगर मुझको सीरीज लिखनी हो स्टैंडर्ड में तो क्या होगा सर? ये होगा A one comma A two comma A three comma dot dot dot. और सर इसमें लिखते हैं एपी में, ध्यान से सुनना जी सर, इसमें एपी में ए वन को हम लिखते हैं sir A comma A two को हम लिखते हैं, ध्यान से सुनना बेटा, जी सर, ए टू को लिखते हैं सर हम ए प्लस डी। बेटा अगर आपने क्लास टेंथ में चैप्टर अच्छे से नहीं पढ़ा तो बहुत दिक्कत वाली बात है, फिर क्या ही कहूं मैं आपसे। ए थ्री को बोलते हैं बेटा ए प्लस, ये एक डी था यहां दो डी हो जाएंगे, कॉमा डॉट डॉट डॉट। इतनी बात क्लियर है। डी क्या होता है? कॉमन डिफरेंस, सबको पता है सर। डी कैसे आता? This minus this, this minus this, common difference आ जाएगा। लेकिन यहां g.p की अगर हम बात करें तो g.p में क्या होता है? g.p में ध्यान से सुनना, ज्योमेट्रिक मीन, geometric progression में सर हम कुछ टर्म्स लिखते हैं, ठीक है। इसमें भी A one A two A three यही चलता है, A one comma A two comma A three comma A four, ठीक है, चार ले लिए जैसे हमने यहाँ, कॉमा डॉट डॉट डॉट, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, ध्यान से सुनना जी सर। तो यहां क्या चलता है, स्टैंडर्ड फॉर्मेट क्या है यहां का? तो बेटा यहां का स्टैंडर्ड फॉर्मेट ए वन तो यहां ए ही रहेगा, it will be denoted with A only, पर यहां जो है ना, यहां यहां ए इंटू आर हो जाएगा। यहां जो है ना A three, A into R into R, यानी ए आर की power two, A R square, R मतलब कॉमन रेशियो, ये क्या हो जाएगा A R cube, A R cube, comma लगा दिया, कॉमा लगा दिया, कॉमा लगा दिया। बात क्लियर है? हाँ सर बात क्लियर है। कॉमा डॉट डॉट डॉट, लो भाई, तो ये आपको यहां लिखा हुआ मिल जाएगा the geometric progression is a comma A R comma A R square comma A R की पावर थ्री। अब मान के चलो मैंने क्या दिया, एन टर्म्स हैं, तो ये आ जाएगा लास्ट में ए आर की पावर एन माइनस वन। ये बहुत जरूरी है तुमको बताना, बहुत जरूरी है, समझो बात को, ये तुमको बताना बहुत जरूरी है। कई बच्चे क्योंकि यहां पर इसी में कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर ध्यान से सुनना जी सर, सपोज मैंने तुमसे कहा बच्चों कि मेरे पास, ध्यान से सुनो, मेरे पास कितने टर्म्स हैं, मेरे पास एन टर्म्स हैं। कितने टर्म्स हैं, एन टर्म्स हैं, ठीक है सर। तो आपको लास्ट टर्म कैसे दिखाने हैं, तो सर आपको लास्ट टर्म पता कैसे दिखाना पड़ेगा, कॉमा ए आर की पावर, कई बच्चे कहेंगे सर ए आर की पावर आप एन लगा दो। देखो ए वन में ए है, ए की A two, A two second term में आर की पावर वन है, ध्यान से सुनना, थर्ड टर्म में आर की पावर टू है, मतलब टर्म नंबर थ्री है पर are to है, मतलब थ्री से एक कम। टर्म नंबर फोर है ए फोर, लेकिन आर थ्री, आर की पावर थ्री है, मतलब फोर टर्म फोर्थ है पर आर की पावर एक कम कर दो, फोर में से थ्री, तो टर्म नंबर एन होगा तो आर की पावर एन में से एक कम कर दो, एन माइनस वन। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्लियर है? हाँ सर क्लियर है, जल्दी से देख लो फिर अपन आगे चलते हैं। I am erasing this, yes sir erase कर दो, आगे देखते हैं बेटा। अब ये पढ़ो जल्दी से, ठीक है, जस्ट रीड दिस। देखो बेटा अगर हम इसकी सबसे पहली लाइन पढ़ें तो हमें क्या समझ में आएगा, as in the case of, देखना ये किसके केस की बात कर रहे हैं, ये बात कर रहे हैं बेटा एपी, ये अरिथमेटिक प्रोग्रेशन के हिसाब से बात कर रहे हैं। As in the case of AP, the problem of finding the nth term or sum of n terms of geometric progression containing a large number of terms would be difficult without the use of the formula. देखो भैया बात ऐसी है कि इन्होंने हमें एक आप कह सकते हो रेफरेंस दे दिया। इन्होंने पता क्या कहा, डायरेक्ट g.p पे नहीं आई है, इन्होंने कहा कि देखो भैया हमने, इन्होंने कहा, देखना कैसे बताना चाह रही है, इन्होंने कहा कि देखो भैया हमारे पास जो एपी पहले क्लास टेंथ में हुआ करती थी उसमें अगर हमारे पास बहुत सारे टर्म्स हैं, ध्यान से सुनना, बहुत सारे टर्म्स हैं, टू ठीक है, फाइव ठीक है, एट, इलेवन, ये एपी है, ठीक है, ये एपी है, ठीक है सर, डॉट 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 का मतलब है इनफाइनाइट एपी है, बहुत सारे टर्म्स हैं, ठीक है। अब वो कह रहे हैं इसमें एनथ टर्म निकालने के लिए, एनथ टर्म निकालने के लिए और सम ऑफ एन टर्म्स निकालने के लिए, सम ऑफ एन टर्म्स निकालने के लिए, जिसको अपन ऐसे लिखते हैं, चलो अच्छा स्पेलिंग ही लिख देता हूं मैं, sum of n terms, sum of first n terms, इन दोनों को निकालने के लिए भैया बहुत लंबी चौड़ी कैलकुलेशन हो जाएगी, जो कि कई बार हम नहीं कर पाएंगे, क्योंकि भैया सम ऑफ इनफाइनाइट हो नहीं पाएगा। या एनथ टर्म कैसे निकालोगे तुम, अब तुमसे कह दिया जाए कि भैया एन की जगह तुम ट्वेंटी वन लगा लो, ट्वेंटी फर्स्ट टर्म निकालो, ट्वेंटी फर्स्ट टर्म, तो भैया वो ये कह रहा है कि सम निकालना या एनथ टर्म निकालना बिना फॉर्मूले के पॉसिबल नहीं है, और अगर पॉसिबल है तो बहुत लंबा जाएगा। तो हमने पढ़ रखा है सर एनथ टर्म का formula A N is equal to क्या होता है एपी में, A plus bracket N minus one D.
यही होता ना? हाँ सर। सम का फॉर्मूला क्या होता सर? सर सम का फॉर्मूला होता sum of n terms S n is equal to, नई चीज नहीं है, क्लास टेंथ की चीज बता रहा हूं, S n is equal to बेटा n by two bracket two a plus n minus one d. और भी होते इसी से, कई और दो और फॉर्मूले बन जाते हैं इसी से, ठीक है। तो ये दो फॉर्मूले ऐसे हैं जिनकी मदद से हम एपी में सम ऑफ एन टर्म्स निकाल सकते हैं, यानी दूसरे फॉर्मूले से एनथ टर्म निकाल सकते हैं इस फॉर्मूले से। क्लियर है? यस सर। अब वो ये कह रहे हैं कि भाई साहब अगर हमें g.p में, ध्यान से सुनना, अगर हमें g.p में बात करनी पड़े तो हम g.p में क्या करेंगे? पता हो g.p में हमें एनथ टर्म निकालना हो तो तुम्हारे पास क्या फॉर्मूला है? अगर हमें g.p में सम ऑफ एन टर्म्स निकालना हो तो तुम्हारे पास क्या फॉर्मूला है, कैसे निकालोगे, है ना? ये बातें हो रही हैं। इस पूरे के पूरी स्लाइड में बस इतना बताया गया है कि एपी में एनथ टर्म निकालना या सम ऑफ एन टर्म्स निकालना भैया छोटी मोटी बात नहीं है, है ना। As in a case of AP, the problem of finding the nth term and sum of n terms of GP containing a large number of terms would be difficult without the use of formula. कि भैया ये चीज पूरी की पूरी अगर हम g.p में करें तो क्या फॉर्मूले हैं आपके पास। तो सबसे पहले हम चीजें समझते हैं। ए बेटा हमारा फर्स्ट टर्म होता है, ए क्या होता है? फर्स्ट टर्म। आर क्या होता है? कॉमन, कॉमन रेशियो। डी नहीं है, डी यहां है, एपी में होता है डी, डी को बोलते हैं कॉमन डिफरेंस, क्लास टेंथ में पढ़ा है आपने। यहां आर है, आर को बोलते हैं common ratio, the common ratio. L होगा बेटा द लास्ट टर्म, एल क्या होगा? The last term. N क्या होगा? The number of terms, the number of terms. S N होगा the sum of first n terms. आओ बच्चों आगे चलते हैं, आगे चलते हैं। तो अपन सबसे पहले पढ़ लेते हैं बेटा जनरल टर्म। क्या सर? जनरल टर्म, आगे का कौन सा है? सम, ठीक है। जनरल टर्म पढ़ लेते हैं, सम अपन बाद में पढ़ लेंगे, ठीक है, डन सर। तो देखो जनरल टर्म की बात क्या हो रही है, आपको एपी से घुमा के लेकर आऊंगा, ऐसा नहीं है डायरेक्ट ले आऊंगा, एपी से घुमाऊंगा, ठीक है सर। एपी में ध्यान से सुनना, एपी की अगर हम सीरीज लिखें, सीरीज नहीं सॉरी, एपी का प्रोग्रेशन लिखें तो ये क्या होगा sir? A one comma A two comma A three comma A four comma dot dot dot, ठीक है, ये होती है। और इसको और अच्छे से, और अच्छे से सुंदरता के साथ लिखे हैं तो क्या लिखेंगे sir? A one first term को बोलते हैं, जिसको अपन ए से डिनोट करते हैं। काहे से डिनोट करते हैं सर? ए से, comma. A two second term को बोलते हैं, जिसको हम, बेटा ध्यान से सुनो, एपी है अर्थमेटिक प्रोग्रेशन, इसको ए टू को सर हम ए प्लस डी बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों? ए प्लस डी। इतनी बात क्लियर है? हाँ सर क्लियर है, ठीक है, A plus D, done sir. उसके बाद बेटा ए थ्री जो है इसको क्या बोलते हैं? A plus two D, A plus two D. इसके बाद जो चौथा टर्म है उसको बोलते हैं A plus three D comma dot dot dot. तो सर इसमें जब हम एनथ टर्म की बात करेंगे, what is nth term sir? Nth term है क्या? अगर हम एनथ टर्म की बात करें, एनथ या एनथ कुछ भी पढ़ लो, तो एनथ का मतलब है तब बेटा होता है कोई भी नंबर, कोई भी नंबर भाई, एन का, एन की जगह आप ले लो नाइन्थ, कि भैया नाइन्थ टर्म बताओ क्या होगा, एन की जगह आप ट्वेल्थ ले लो, ट्वेल्थ टर्म बताओ क्या होगा। तो एन इज जनरल। तो सर एनथ टर्म का फॉर्मूला जो हमने पढ़ा था क्लास टेंथ में वो था A N is equal to, excuse me sorry for this, हाँ भाई A N is equal to बेटा A plus bracket N minus one into D. ठीक है, डन है? हाँ सर डन है। इसमें होता क्या क्या है सर, इसमें जो ए है वो होता फर्स्ट टर्म, एन होता नंबर ऑफ टर्म, यानी आपको कौन सा टर्म निकालना है सर, मुझे एट्थ, तो यहां एट आ जाएगा, एट्थ टर्म, एट्थ टर्म समझ रहे हो ना, एट, मैंने कहा एट्थ टर्म निकालना है मुझे, तो यहां एन की जगह एट आ जाएगा। क्लियर है? हाँ सर। सर डी क्या है? डी कॉमन डिफरेंस होता है, ठीक है, डी क्या होता है सर? डी कॉमन डिफरेंस होता है। आगे चलते हैं सर जी, ठीक है। तो सर यहां ये एपी की बात हो गई, g.p में क्या है सर? आओ पूरा का पूरा g.p में लिखते हैं, पूरा का पूरा g.p में सजाते हैं, ठीक है, डन सर। तो चलो आओ चलते हैं g.p में। सबसे पहले हेडिंग डालते हैं सर g.p यानी geometric progression. सर जी एपी डिफरेंस के बारे में बात करता है, g.p रेशियो के बारे में बात करता है। यहां क्या होता है? D, D for common difference. यहां होता है बेटा R, R for common ratio, ठीक है सर जी। चलो इसमें लिख लेते हैं चार टर्म्स। तो पहला हो गया ए वन कॉमा, दूसरा हो गया बच्चों ए टू कॉमा, तीसरा हो गया ए थ्री कॉमा, चौथा हो गया A four comma dot dot dot, ठीक है। तो ये चार टर्म्स हो गए हमारे। अब इन चारों टर्म्स को हम g.p में कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, ध्यान से सुनना बेटा। सर सबसे पहला जो ए वन है उसको तो हम ए से ही डिनोट करेंगे, A is your first term comma. जो दूसरा टर्म है ना सर, इसको हम ए इंटू आर, बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा याद रखो, ए इंटू आर। जबकि यहां दूसरा टर्म क्या होता है ए प्लस डी, यहां होता है ए इंटू आर। तीसरा टर्म क्या होगा सर, तीसरा टर्म होगा ए इंटू आर स्क्वायर, बस आर बढ़ता जाएगा, ए, यहां ए आर था, यहां ए आर स्क्वायर। यहां बेटा क्या आएगा ए फोर, ए फोर में बेटा ए आर क्यूब आएगा, A R cube comma dot dot dot. तो यहां से अगर हम चेक करें तो हमें एनथ टर्म का g.p में क्या फॉर्मूला मिलेगा। तो सर हमें यहां एनथ टर्म का g.p में, g.p की बात हो रही है सर, एनथ टर्म का हमें g.p में जो फॉर्मूला मिलेगा वो मिलेगा ए एन, ए एन से ही चलेगा ये भी, ठीक है। A N stands for nth term in GP, A N stands for nth term in AP. तो सर एपी सॉरी g.p में जो फॉर्मूला बनेगा वो सिंपल सा है सर, ए आर, ए आर, अच्छे से देखो बेटा, ए इंटू आर, सब में A into R, A into R, A into R चल रहा है, इसमें नहीं है कोई बात नहीं। ए आर की पावर एन माइनस वन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है।
वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। ए आर की पावर एन माइनस वन, मैं बताता हूं कैसे, मैं बताता हूं कैसे, अभी तो रुक जाओ। कई बच्चे कहेंगे सर आया कैसे ही है, ये बताओ। तो बेटा सबसे पहली चीज ये है कि ध्यान से देखो, आप इसको क्या लिख सकते हो, इसको लिख सकते हो आप वन है ना, हाँ सर, ए आर की power one minus one, one minus one का मतलब है जीरो और आर की पावर जीरो का मतलब है one, A into one is A, ठीक है। इसको क्या लिख सकते हो सर आप, सर जल्दी बताइए इसको क्या लिख सकते हो आप, इसको बेटा इसको लिख सकते हैं ए आर की पावर टू माइनस वन, भाई आर यहां पर वन है ना, आर की पावर वन, हाँ सर, तो आर की power two minus one, two ही क्यों लिख रहे हैं sir, three minus four minus three भी तो लिख सकते बेटा, ये ए टू है ना तो टू माइनस वन लिखेंगे, ठीक है sir, done done, yes sir done. Next sir इसको क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं बेटा ए आर की पावर टू है ना, हाँ सर, थ्री के हिसाब से लिखेंगे थ्री माइनस वन, ठीक है। इसको क्या लिख देंगे सर, ध्यान से सुनना जी सर, इसको लिखेंगे ए आर की पावर थ्री है ना, हाँ सर, फोर के हिसाब से लिखो, फोर माइनस वन। तो सर हमें समझ में आया कि हम इन सारे के सारे टर्म्स को कुछ इस प्रकार बड़े ओपन करके बड़े फॉर्मेट में लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये लिख दिया सर हमने और कॉमा लगा के dot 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 dot, clear है? हाँ सर। अब इनमें ध्यान से देखना बेटा, बस ध्यान से नोटिस करने वाली बात है, वैसे तो इतना मुझे नहीं खींचना चाहिए बट स्टिल तुम्हारी नॉलेज के लिए खींच रहा हूं। जैसे मैंने ए थ्री लिखा, ए थ्री होता है बेटा ए आर की पावर टू, ए आर की पावर टू, जिस टू को मैंने ऐसे लिख दिया ए आर की पावर थ्री माइनस वन है ना, थ्री माइनस वन क्योंकि थ्री है। अब मैं पता क्या कर रहा हूं, बस मैं इतना काम कर रहा हूं कि यहां भी थ्री है, यहां भी थ्री है, थ्री की जगह बस मैं एन लिख रहा हूं, तो ए थ्री की जगह sir n is equal to A R की पावर थ्री की जगह एन माइनस वन। तो देखो ये फॉर्मूला बन के आ गया, A N is equal to A R की पावर एन माइनस वन। अच्छा यही चीज ए फोर से बना लो आप, ए फोर क्या है, ए फोर है बेटा A cube, A R cube, sorry, A four क्या है, ए आर क्यूब, तो इसको इरेज करता हूं मैं, ठीक है। ए फोर क्या है बेटा, ए आर क्यूब, ध्यान से सुनना, ए फोर है बेटा हमारा ए इंटू आर क्यूब. अब आर क्यूब को फोर के टर्म्स में हम क्या लिख सकते हैं सर, ए आर की पावर क्यूब को हम फोर माइनस वन लिख सकते हैं। अब यहां पर हमने नोटिस किया कि यहां पर सर फोर है और यहां पर भी हम फोर ले आए, तो फोर और फोर को एन लिख दो, तो A N is equal to A R की पावर फोर, फोर तो एन है, एन माइनस वन। लो भैया यहां से भी फॉर्मूला आ गया आपका A N is equal to A R की पावर एन माइनस वन। तो एक चीज और समझ में आई, अगर आप ध्यान से देखोगे कि अगर मैं यहां पर ए टू ए थ्री की वैल्यू लिखूं, चलो ए थ्री क्या होता है, ए आर की पावर टू, ए फोर क्या होता है? ए आर की पावर थ्री। तो एक चीज नोटिस करने लायक मिली मुझे कि सर कुछ भी हो, कुछ भी हो, अगर आपसे सत्रह ए सेवनटीन पूछ लिया गया, सेवनटीन्थ टर्म बताओ, तो सर ए ए सब में रहेगा, हाँ ए तो यहां रहेगा, बस ये थ्री है ना, आर पे पावर कम कर दो एक, टू हो जाएगा, फोर है ना, फोर से एक कम कर दो, आर पे पावर थ्री हो जाएगी। तो बेटा ऐसे ही सेवनटीन से एक पावर कम कर दो, आर पे पावर सिक्सटीन हो जाएगी, ये फॉर्मूला बन के आएगा। इंपॉर्टेंट है बेटा, ठीक है, डन सर। तो यहां पर बेटा हमारा ये स्लाइड भी कवर कर ली हमने, जल्दी से देख लो सो that अपन बढ़ सकें आगे। डन, यस सर। चलो moving on to next slide, और नेक्स्ट स्लाइड में क्या है sir, do you see a pattern? ये पैटर्न वैटर्न तो मैंने आपको बता दिया, इधर ही हो गया, ये पूरा कंप्लीट हो गया बेटा, this whole thing is completed, ठीक है, ये हमारा पूरा कंप्लीट हो चुका है। क्लियर है? हाँ सर क्लियर है। आगे नेक्स्ट सेशन हम पढ़ेंगे सम ऑफ एन टर्म्स, ठीक है, नहीं तो ये लेंथी खिंच जाएगा बेटा, ठीक है। तो अभी हमने पढ़ लिया g.p में नॉर्मली एनथ टर्म कैसे निकलता है, जैसे एपी में एनथ टर्म निकलता है a plus n minus one d, GP में एनथ टर्म का फॉर्मूला होता है ए आर की पावर एन माइनस वन। बस इतना सा याद रखना है। सेशन अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करना, ऐसे ही चैनल पर बने रहो क्योंकि Magnet Brains आपको प्रोवाइड करता है 100% free of cost high quality educational videos of K twelve, यानी कि किंडरगार्टन से लेकर class 12 CBSE board English medium की बढ़िया वाली पढ़ाई आपको इसी चैनल पर मिलेगी, हर क्लास और हर सब्जेक्ट की। हिंदी मीडियम के बच्चे जो हमारे क्लास सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्व यूपी, एमपी, बिहार, राजस्थान और दिल्ली बोर्ड में पढ़ रहे हैं, वो हमारे Magnet Brains के हिंदी मीडियम यूट्यूब चैनल पर विजिट कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं और ऑल सब्जेक्ट्स की बढ़िया वाली नॉलेज, बढ़िया वाली पढ़ाई फ्री ऑफ कॉस्ट कर सकते हैं। और अगर आपको नोट्स की जरूरत है तो नोट्स के लिए आप हमारी वेबसाइट या एप्लीकेशन चेकआउट कर सकते हो। वेबसाइट है W W W dot magnet brains dot com. Application आपको गूगल प्ले स्टोर से मिल जाएगी, इंस्टॉल आप कर सकते हैं। आपको क्लास सिक्स से class twelve English medium and Hindi medium all subjects के एक्सपर्ट्स द्वारा बनाए गए पीडीएफ फॉर्मेट में नोट्स मिल जाएंगे। जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में। Till then happy learning, take care, bye.